नमस्कार, आप सभी स्वागत है आपके यूट्यूब चैनल access academy पर। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे ECCE educator भर्ती में आवेदन फॉर्म भरने को लेकर के बड़ी अपडेट निकलकर सामने आ रही है। शाहजहांपुर BSA की तरफ से बड़ी कार्रवाई, वहीं एनटीटी डिप्लोमा किस यूनिवर्सिटी का मान्य है ECCE educator भर्ती के लिए। एनटीटी, सीटी, डीपीएससी डिप्लोमा वाले अभ्यर्थी फॉर्म नहीं भर पाएंगे, ये क्या खबर निकलकर सामने आ रही है। इसके साथ साथ आंगनबाड़ी कार्यकर्त्री एवं सहायिका भर्ती से जुड़ी बड़ी अपडेट में डिस्कस करेंगे कि मेरिट लिस्ट जिन जिलों में आवेदन प्रक्रिया पूरी हो चुकी है वहां कब तक आएगी, जिन इकतीस जिलों में अभी आवेदन की प्रक्रिया पूरी होनी है वहां पर फॉर्म कब से भरे जाएंगे, पचहत्तर जिलों में जो है जिलेवार पदों की संख्या की डिटेलिंग कहां से देखें, सब कुछ क्लियर करेंगे। और आंगनबाड़ी भर्ती से रिलेटेड आप सभी की जो क्वेरीज हैं उन सभी को सॉर्ट आउट करेंगे इस वीडियो के माध्यम से। आप सभी से निवेदन है कि वीडियो को बिना स्किप किए हुए अंत तक देखें, जिससे वीडियो में शेयर की गई सारी जानकारी को आप आसानी से समझ सकें। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले छोटी सी रिक्वेस्ट है, प्लीज वीडियो को लाइक करें, दोस्तों में शेयर करें। जितने भाई बहन चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबाएं आगे की सही सटीक और LATEST UPDATE पाने के लिए। तो आइए दोस्तों शुरू करते हैं आज का ये वीडियो। सबसे पहले बात करेंगे ECCE educator भर्ती से जुड़ी हुई बड़ी अपडेट के बारे में। दोस्तों, उत्तर प्रदेश में बेसिक शिक्षा विभाग की तरफ से दस हजार छह सौ चौरासी पदों पर जो ECCE educator भर्ती प्रक्रिया पूरी करने को लेकर, लेकर के डीजी मैम की तरफ से विज्ञप्ति जारी की गई थी। उस विज्ञप्ति में तीस सितंबर तक जो है भर्ती प्रक्रिया जिला बेसिक शिक्षा अधिकारियों की तरफ से पूरी करने का समय निर्धारित किया गया था। लेकिन आज दोस्तों चौबीस सितंबर हो चुकी है और अभी तक भर्ती प्रक्रिया शुरू करने को लेकर के कोई भी ऑफिशियल नोटिफिकेशन विभाग की तरफ से जारी नहीं किया गया है। इसका सीधा सा तात्पर्य यह है कि जो अंतिम डेट दे दी गई थी डीजी मैम की तरफ से सभी जिला बेसिक शिक्षा अधिकारियों को ECCE educator भर्ती प्रक्रिया संपादित करने को लेकर के, वो डेट अब हंड्रेड परसेंट कंफर्म हो चुका है कि एक्सटेंड होने जा रही है। लेकिन दोस्तों भर्ती में देरी हो रही है, इसके पीछे कई रीजन है। हमने पिछली वीडियोज में उन सभी रीजन को डिस्कस किया, आज यहाँ पर उन रीजन को डिस्कस नहीं करेंगे। लेकिन डिले होने का मतलब ये नहीं होता है कि विभाग की तरफ से अगर कोई ऑफिशियल शासनादेश जारी हुआ है तो वो फेक या फर्जी है। कुछ बेवकूफ टाइप के लोग हमेशा शासनादेश सामने होने के बाद भी कहते हैं कि ये भर्ती फेक है, न्यूज देने वाले फेक हैं। तो ऐसी चीजें केवल और केवल नकारात्मकता से भरे लोग ही करते हैं, ऐसी कोई बात नहीं। पूरी तरीके से हंड्रेड परसेंट ऑथेंटिक भर्ती है। ये भर्ती प्रक्रिया हंड्रेड परसेंट बेसिक शिक्षा विभाग की तरफ से कंप्लीट की जाएगी, जल्द से जल्द कंप्लीट की जाएगी। और ऐसा नहीं है कि भर्ती प्रक्रिया बिल्कुल बंद पड़ी है। भर्ती प्रक्रिया पूरी कराने को लेकर के कार्य जो है, सारे कार्य जो हैं वो अंडर प्रोसेस हो रहे हैं विभाग की तरफ से, बस आप सभी को दिखाई नहीं पड़ रहे हैं। आप सभी को अब तभी इस भर्ती की कार्रवाई दिखाई देगी जब सेवायोजन पोर्टल पर ऑफिशियल रूप से आवेदन प्रक्रिया शुरू करने का लिंक एक्टिवेट कर दिया जाएगा। तो आप सभी को बता दें ECCE educator जो दस हजार छह सौ चौरासी पदों पर भर्ती की विज्ञप्ति जारी की गई है, उन विज्ञप्ति के अकॉर्डिंग जिला बेसिक शिक्षा अधिकारियों की तरफ से नियुक्ति प्रक्रिया पूरी करने को लेकर के कार्रवाई जो है आगे बढ़ाई जा रही है। शाहजहांपुर BSA की तरफ से बड़ी कार्रवाई करते हुए ECCE educator भर्ती के लिए चयनित को-लोकेटेड आंगनबाड़ी केंद्रों की ब्लॉक वाइज सूची जो है वो जारी कर दी गई है और इसी तरीके की सभी जिला बेसिक शिक्षा अधिकारियों की तरफ से ब्लॉक वाइज जो है को-लोकेटेड आंगनबाड़ी केंद्रों की सूची जारी की जाएगी, जहां पर ECCE educator की नियुक्ति की जानी है। तो ऐसे ही शुरुआत हो चुकी है। शाहजहांपुर से जो है official update निकलकर सामने आ चुकी है। वहां से ब्लॉक वाइज ECCE educator नियुक्ति के लिए कोलोकेटेड आंगनबाड़ी केंद्रों की जो है सूची जारी कर दी गई है। सभी 75 जिलों से ऐसी ही सूची जिला बेसिक शिक्षा अधिकारियों की तरफ से जारी की जाएगी। और उसके बाद आप सभी को बता दें, जो सेवायोजन पोर्टल के माध्यम से सेवा प्रदाता एजेंसी ऑनलाइन आवेदन प्रक्रिया शुरू करेगी, उसकी तरफ से अखबारों में विज्ञप्ति जारी करते हुए जो है सेवायोजन पोर्टल पर ऑनलाइन आवेदन प्रक्रिया शुरू करने को लेकर के जो है लिंक एक्टिवेट कर दिए जाएंगे। तो ये बड़ी अपडेट है दोस्तों। वहीं आप सभी को बता दें, शैक्षिक योग्यता में आप सभी लोग जानते हैं कि इस भर्ती के लिए शैक्षिक योग्यता स्नातक रखी गई है, चाहे बीए और बीएससी हो, लेकिन उसके साथ शर्त यह है कि आपके पास होम साइंस होना चाहिए तीनों साल में। और अगर किसी अभ्यर्थी के पास बीए या बीएससी होम साइंस से नहीं है और अगर उस अभ्यर्थी ने कक्षा 12 के बाद में एनटीटी, सीटी, डीपीएससी या अध्यापक शिक्षा, शिक्षक जो प्रशिक्षण होता है वो कर रखा है, तो वो अभ्यर्थी भी इसमें आवेदन कर सकता है। अब सवाल ये उठता है कि कौन-कौन सी यूनिवर्सिटी के द्वारा कराए गए एनटीटी डिप्लोमा वैलिड हैं और कौन-कौन सी यूनिवर्सिटी की तरफ से कराए गए जो एनटीटी डिप्लोमा है वो वैलिड नहीं है। ये सबसे बड़ा प्रश्न है और आप सभी की क्वेरीज भी है। तो आप सभी साथियों को बता दें, एनटीटी डिप्लोमा जो है एनसीटी की तरफ से अप्रूव्ड नहीं है 2013 के बाद में, और इसलिए सभी यूनिवर्सिटी की तरफ से जो एनटीटी कोर्स कराए गए हैं वो पूरी तरीके से वैलिड हैं और वो आवेदन कर सकते हैं। लेकिन इसके साथ साथ एक और चीज ध्यान रखना है कि एनटीटी, सीटी, डीपीएससी डिप्लोमा वाले फॉर्म नहीं भर पाएंगे, ये हमने क्यों लिखा है? कौन से ऐसे अभ्यर्थी हैं जिनके पास एनटीटी, सीटी या डीपीएससी डिप्लोमा होने के बावजूद भी वो फॉर्म नहीं भर पाएंगे? क्या कंडीशन है ECCE educator भर्ती में फॉर्म भरने के लिए? तो ये आपको समझना बहुत जरूरी होगा। तो दोस्तों, जो भी भाई बहन हमारे एनटीटी के बिहाफ पर आवेदन करने जा रहे हैं भर्ती में, सभी यूनिवर्सिटीज का एनटीटी डिप्लोमा वैलिड है। कुछ राज्यों में इसी एनटीटी को ECCE डिप्लोमा के नाम से भी जाना जाता है, तो उस डिप्लोमा नाम से भी अगर आपके पास डिप्लोमा है तब भी आप इसमें आवेदन कर सकते हैं। बिल्कुल परेशान ना हो, सभी यूनिवर्सिटी के जो एनटीटी सर्टिफिकेट हैं वो वैलिड हैं इसमें, लेकिन कुछ शर्त लगा दी गई है, वो क्या शर्त है उस पर नजर डाल लेते हैं। तो इस भर्ती की जो official विज्ञप्ति डीजी मैम की तरफ से जारी की गई थी उसमें हम शैक्षिक योग्यताओं पर नजर डालते हैं। तो सबसे पहले आप सभी लोग देख सकते हैं कि विधि द्वारा स्थापित एवं यूजीसी से मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से स्नातक परीक्षा गृह विज्ञान मुख्य विषय के साथ न्यूनतम 50% अंकों के साथ उत्तीर्ण होनी चाहिए। स्नातक बोला गया है तो इसमें बीए बीएससी दोनों इंक्लूड हैं। 50% अंक जो है जनरल वर्ग के अभ्यर्थियों के लिए बोले गए हैं और इसमें कहा गया है उत्तीर्ण की हो और आरक्षित वर्ग को नियमानुसार न्यूनतम अंकों में 5% की छूट दी जाएगी। यानी जनरल वर्ग के अभ्यर्थी 50% पर वैलिड होंगे फॉर्म भरने के लिए और इसके साथ साथ जो अन्य ओबीसी एससी एसटी वर्ग के अभ्यर्थी हैं वो 45% मार्क के साथ इसमें अगर उनका स्नातक है तो वो फॉर्म भर पाएंगे। लेकिन हमने लिखा है एनटीटी, सीटी और डीपीएससी डिप्लोमा धारक आवेदन नहीं कर पाएंगे इस भर्ती में, उसका मतलब यहाँ पर क्या है? तो दोस्तों यहाँ पर आप सभी को समझने की जरूरत है इस पॉइंट को। अगर आप स्नातक में आपके पास होम साइंस नहीं और आप जो है एनटीटी, सीटी या डीपीएससी के बिहाफ पर आवेदन करने जा रहे हैं तो सोच लें कहीं आपका एनटीटी, सीटी या डीपीएससी डिप्लोमा ऐसा तो नहीं है जो आपके पास डिप्लोमा सर्टिफिकेट होने के बावजूद आप फॉर्म ना भर पाएं। लिखा हुआ है नर्सरी अध्यापक शिक्षा या एनटीटी या सीटी नर्सरी के लिए या डीपीएससी का कम से कम दो वर्ष की अवधि का डिप्लोमा, यहां पर ध्यान देना, दो वर्ष की अवधि का डिप्लोमा, यही हम आपको बताना चाह रहे हैं दोस्तों। अगर आपका एनटीटी, सीटी, डीपीएससी और नर्सरी अध्यापक शिक्षा का डिप्लोमा आपके पास है और अगर आपने दो वर्ष का डिप्लोमा नहीं किया है तो आप फॉर्म नहीं अप्लाई कर पाएंगे। आप सभी को बता दें एनटीटी जो है वो दो वर्ष और एक वर्ष की अवधि के तहत कराया जाता है। तो जिन अभ्यर्थियों के पास एनटीटी, सीटी, डीपीएससी का एक वर्ष वाला कोर्स का डिप्लोमा होगा वो इसमें आवेदन नहीं कर पाएंगे और जिन्होंने एनटीटी, सीटी, डीपीएससी दो वर्ष की अवधि वाला कोर्स कर रखा है और उनके पास सर्टिफिकेट है वो इसमें आवेदन कर पाएंगे। ये पॉइंट क्लियर रखना, क्योंकि इस पॉइंट को लेकर के अभी तक किसी ने एक्सप्लेन नहीं किया है पूरे यूट्यूब पर और हम सबसे पहले आप सभी को ये जानकारी दे रहे हैं, क्योंकि हमने कई जगह जो कई राज्यों से जो vacancy निकली है प्री जो प्राइमरी शिक्षक भर्ती की, उनके नोटिफिकेशन को एनालाइज किया, फिर अपने यहाँ की विज्ञप्ति को देखा तो हमने कहा वास्तव में ये बात सच है और दो वर्ष की अवधि का ही डिप्लोमा वैलिड माना जाएगा। तो जिनके पास एनटीटी, सीटी, डीपीएससी एक वर्ष की अवधि का डिप्लोमा है वो अभ्यर्थी इसमें फॉर्म नहीं भर पाएंगे। इसके साथ साथ आप सभी लोग देख सकते हैं कि इनके अतिरिक्त इसके कुछ समकक्ष योग्यता वाले जो डिप्लोमा है वो भी वैलिड होंगे, बशर्ते वो राष्ट्रीय अध्यापक शिक्षक परिषद से मान्य हो। तो ये एनटीटी, डीपीएससी या सीटी दो वर्ष की अवधि का डिप्लोमा आपका किसी भी यूनिवर्सिटी से है वो वैलिड है। लेकिन इसके साथ साथ अगर इसके समकक्ष यानी इक्विवेलेंट अगर आप कोई डिग्री लगा करके आवेदन कर रहे हैं तो वो एनसीटी से अप्रूव्ड होनी चाहिए। ये बात आप सभी को कंफर्म कर लेनी है उस संस्था से जहां से आपने वो समकक्षता की डिग्री हासिल की है। तो ये बड़ी अपडेट इस वक्त निकलकर सामने आ रही थी जिसको हमने डिस्कस कर दिया। उम्मीद करते हैं इस जानकारी को आप सभी लोग पहली बार सुन रहे होंगे तो समझने का प्रयास करेंगे। बिल्कुल सही और सटीक जानकारी है यहाँ पर ये शैक्षिक योग्यता को लेकर के। दोस्तों बात करेंगे उत्तर प्रदेश में आंगनबाड़ी भर्ती को लेकर के क्या बड़ी अपडेट आ रही है। दोस्तों जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं उत्तर प्रदेश में 75 जनपद हैं। कुल कितने जनपद हैं? 75 जनपद हैं, जिसमें से 44 जनपदों में ऑनलाइन आवेदन की प्रक्रिया पूरी की जा चुकी है आंगनबाड़ी भर्ती प्रक्रिया में, और 31 जिलों में अभी ऑनलाइन आवेदन की प्रक्रिया होनी बाकी है, यानी ऑनलाइन आवेदन प्रक्रिया शुरू करने को लेकर के विज्ञापन प्रकाशित नहीं किया गया है इकतीस जिलों में। तो इसके अंतर्गत आप सभी को बता दें कि जिन जिलों में आवेदन हो चुके हैं क्या वहां दोबारा फॉर्म भरे जाएंगे, तो ये आपकी क्वेरीज रही है, तो वहां पर अब दोबारा फॉर्म नहीं भरे जाएंगे। और 44 जिले जहां आवेदन फॉर्म अप्रैल और मई में भरे जा चुके हैं वहां मेरिट लिस्ट कब आएगी और कैसे देखें, तो दोस्तों जो ऑफिशियल शासनादेश निदेशालय की तरफ से जारी हुआ है उसमें स्पष्ट कहा गया है कि जिन 44 जनपदों में आवेदन की प्रक्रिया पूरी हो चुकी है उन जिलों में अब आगे की कार्रवाई सुनिश्चित करते हुए फाइनल मेरिट लिस्ट जारी की जाएगी और जिस अभ्यर्थी का फाइनल मेरिट लिस्ट में नाम होगा वो अभ्यर्थी अब नियुक्ति पाएगा सीधे अपने आंगनबाड़ी केंद्र में, और वहां पर अब कोई भी आगे प्रक्रिया नहीं बढ़नी है, दोबारा वहां फॉर्म नहीं भरे जाएंगे। ये सारे डाउट आपके खत्म होने चाहिए। अब बात आती है कि वहां की मेरिट लिस्ट कैसे देखें, तो वो भी आप सभी लोगों को अभी डिस्कस करेंगे कि मेरिट कैसे देखेंगे। तो इसके लिए सबसे पहले आपको गूगल के सर्च बार में जाना है और सर्च करना है, आप सभी को गूगल के सर्च बार में सर्च करना है यूपी आंगनवाड़ी भर्ती डॉट इन। इस तरीके का जब आप सर्च करेंगे तो ये वाला जो है इंटरफेस आप सभी के सामने खुल करके आएगा। जब ये इंटरफेस आप सभी के सामने खुल करके आए तो ये हम अभी आपको यहाँ पर मेरिट देखने के लिए बता रहे हैं और आवेदन भी आप यहाँ से कर सकते हैं। जिन इकतीस जिलों में आवेदन शुरू होने हैं उन जिलों के अभ्यर्थी आवेदन भी इसी साइट से जाकर के कर सकते हैं। तो आप चौवालीस जिले वाले वो अभ्यर्थी जो मेरिट लिस्ट का इंतजार कर रहे हैं वो ये ऑफिशियल साइट पर जाएं और गूगल के सर्च बार में सर्च करें यूपी आंगनवाड़ी भर्ती डॉट इन, और इस तरीके का जब इंटरफेस खुल करके सामने आए तो उसे इस पर क्लिक करना है। इस वाली साइट पर जब आप क्लिक करेंगे तो अगला इंटरफेस आप सभी के सामने इस तरीके का खुलकर आएगा। जब दोस्तों इस तरीके का इंटरफेस आप सभी के सामने खुल करके आ जाए तो आप सभी को यहाँ पर जो ये तीन लाइनें दिख रही हैं, ये वाली, इन तीन लाइनों पर क्लिक करना है। क्या करना है? इन तीन लाइनों पर आपको क्लिक करना है। जब इन तीन लाइनों पर आप क्लिक करेंगे तो अगला इंटरफेस आप सभी के सामने कुछ इस तरीके का खुल करके आएगा। और जब इस तरीके का इंटरफेस आप सभी के सामने खुल करके आ जाए तो जिन अभ्यर्थियों ने फॉर्म भरा है वही अपनी मेरिट लिस्ट को चेकआउट कर पाएंगे। और यहाँ लॉगिन वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है। किस पर? लॉगिन वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है। जब लॉगिन वाले ऑप्शन पर आप क्लिक करेंगे तो आप सभी के सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस खुलकर सामने आएगा। जब इस तरीके का इंटरफेस आप सभी के सामने खुल करके आ जाए तो आप सभी को क्या करना है, नीचे ऐसे स्क्रॉल अप करना है। और यहाँ पर आप सभी लोग देख सकते हैं कि जो नए अभ्यर्थी होंगे वो क्लिक टू रजिस्टर करेंगे, लेकिन आप सभी लोगों ने आवेदन कर लिया है तो आप सभी को यहाँ पर कुछ नहीं करना है। सीधे यहाँ पर जो आपने आवेदन करते समय मोबाइल नंबर लगाया था वो मोबाइल नंबर आपको यहाँ पर सबमिट करना है और जो आपने पासवर्ड बनाया था आवेदन करते समय वो पासवर्ड यहाँ पर फिलिप जो फिलअप करना है। और उसके बाद यहाँ पर आप सभी को बता दें जो ये कैप्चा शो हो रहा है इस कैप्चा को यहाँ पर आपको फिलअप करना है। और उसके बाद आप सभी लोग जो है नीचे जो बटन आ रही है आपके सामने उस पर क्लिक करेंगे, ये वाली बटन, और उस पर आगे बढ़ जाएंगे और आपके सामने जो है मेरिट लिस्ट खुल करके आ जाएगी और उसमें आप चेकआउट कर पाएंगे। तो ये थी उन चौवालीस जिलों के अभ्यर्थियों के लिए इंपॉर्टेंट जानकारी जिन्होंने आवेदन फॉर्म भर दिया है। मेरिट लिस्ट का इंतजार है। उम्मीद है कि अक्टूबर के प्रथम सप्ताह में चौवालीस जिलों से मेरिट लिस्ट आ जाएगी। अब बात कर लेते हैं उन इकतीस जिलों में जहां पर आवेदन प्रक्रिया शुरू होनी है, वहां पर फॉर्म कब से भरे जाएंगे, ये सबसे बड़ा प्रश्न पूछा जा रहा है आप सभी के द्वारा। तो दोस्तों आप सभी को बता दें जिन इकतीस जिलों में अभी आवेदन की प्रक्रिया शुरू नहीं हुई है उन जिलों में आवेदन प्रक्रिया जो है शुरू करने को लेकर के बहुत जल्द आप सभी को शासनादेश देखने को मिलेगा और अक्टूबर के सेकंड वीक के बाद कभी भी ऑनलाइन आवेदन प्रक्रिया शुरू की जा सकती है। तो आप सभी लोग चैनल से जुड़े रहें। जैसे ही मेरिट लिस्ट चयनितों की जारी होगी उसकी सूचना दी जाएगी और इकतीस जिलों में जब आवेदन प्रक्रिया शुरू होगी तो वहाँ जो है आप सभी को उसके बारे में जानकारी दी जाएगी। फिलहाल इकतीस जिले में जो अभ्यर्थी आवेदन करने की तैयारी कर रहे हैं वो बहनें अपने डॉक्यूमेंट्स को तैयार करके रखें। आपके पास जो भी शैक्षिक योग्यता आप लगाने जा रहे हैं, जैसे high school, intermediate, BA, MA, जो भी आप अपनी शैक्षिक योग्यता लगाने जा रहे हैं वो उसके सारे डॉक्यूमेंट्स आपके पास होने चाहिए। इसके साथ साथ जाति और निवास प्रमाण पत्र आपके पास लेटेस्ट होना चाहिए। अगर आपके पास पुराना है तो तीन वर्ष से अवधि का ज़्यादा का नहीं होना चाहिए। और सामान्य वर्ग के अभ्यर्थी अगर ई डब्ल्यू एस रिजर्वेशन का लाभ लेना चाहते हैं तो ई डब्ल्यू एस का सर्टिफिकेट होना चाहिए। इसके साथ साथ आपके पास फोटो होने चाहिए, आधार कार्ड होना चाहिए, एक मोबाइल नंबर होना चाहिए जिसमें आउटगोइंग इनकमिंग की सुविधा उपलब्ध हो, क्योंकि फॉर्म भरते समय इस पर ओटीपी आएगा। इसके साथ साथ फोटो और हस्ताक्षर होने चाहिए और वही बहनें इसमें आप आवेदन कर सकती हैं जिनकी एज 18 से 35 के बीच में होगी। और यहाँ पर आप सभी को बता दें, आंगनबाड़ी कार्यकर्ता, कार्यकर्त्री और आंगनबाड़ी मिनी कार्यकर्त्री और सहायिका को कितना वेतन मिलता है, तो कार्यकर्त्री जो होती है उसे आठ हज़ार वेतन मिलता है पर मंथ के हिसाब से, और जो मिनी आंगनबाड़ी की कार्यकर्त्री होती है उसे छह हजार और सहायिका को चार हजार रुपये पर मंथ वेतन दिया जाता है। इसके साथ साथ आप सभी के बहुत सारे प्रश्न आते हैं आवेदन प्रक्रिया को लेकर के, क्या आवेदन फॉर्म अन्य जिले या दूसरी ग्राम सभा से भर सकते हैं? तो यहाँ पर बिल्कुल स्पष्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट्स दिए गए हैं भर्ती को लेकर के कि आवेदिका द्वारा आवेदित पद से संबंधित निर्देशानुसार अभिलेख स्वच्छ व पठनीय अपलोड किए जाएं। इसके साथ साथ आवेदिका अपने निवास स्थान के ग्राम पंचायत ग्रामीण क्षेत्र में, वार्ड शहरी क्षेत्र में आवेदन करने के ही पात्र हैं, यानी केवल अपनी ग्राम पंचायत में या अपने वार्ड शहरों में अपने वार्ड में ही आप आवेदन कर सकते हैं। तो इसका मतलब है किसी दूसरे जनपद में, दूसरी ग्राम सभा या दूसरे वार्ड में आप आवेदन नहीं कर सकते हैं। किसी ग्राम पंचायत या ग्राम सभा में किसी श्रेणी में पात्र अभ्यर्थी उपलब्ध न होने पर संबंधित न्याय पंचायत में से नियमानुसार उसका चयन किया जाएगा। तो ये पूरी जो है जानकारी रही है, तो ये डिटेलिंग हमने डिस्कस करी है। और यहाँ पर आप सभी लोग देख सकते हैं, अगर आप किसी भी प्रकार की फर्जी तथ्यों के माध्यम से आवेदन फॉर्म करते हैं तो आपका आवेदन निरस्त कर दिया जाएगा और समुचित वैधानिक कार्रवाई आपके अगेंस्ट की जाएगी। तो ये पूरी कंप्लीट जानकारी हमने इसमें डिस्कस कर दी और ये वीडियो सभी साथियों के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाले हैं। सभी साथियों तक इसे शेयर अवश्य करें। इस वीडियो में बस इतना है। अगर इस वीडियो को देखने के बाद भी आपकी कोई क्वेरी बचती है तो आप सभी लोग वीडियो में कमेंट करके पूछ सकते हैं अपनी क्वेरीज को। इस वीडियो को अंत तक देखने के लिए सभी साथियों को तहे दिल से शुक्रिया, बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं अगली वीडियो में LATEST UPDATE के साथ, तब तक के लिए सभी साथियों को जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।